हेलो फेंट्स वेलकंम टॉ आप अप लोगो का स्वागत करता हूं हमारी यूटूब के आफीछानल द।Adam लेके आया हूं और आpark सब्सक्राइब फिर्सक्राइब कार अगर मैं बात करूं फॉर्स platae कोश्चन का लेवल अगर मैं कहूं तो इजी टू मॉडरेट मॉडरेट लेवल का था डिफिकल्ट उसको नहीं कहेंगे पेपर थोरा सा लेंदी क्यूं बना वो भी मैं बताऊंगा सबसे पहले अगर मैं रिजनिंग की बात करूं तो यहां पर एक पजल देखने को मिले थे द वगेरा गया था ऊसको सिट्झ कि पूछा गया था जिसमें आठ लोग थे और चारल इनसाईड और चार आउट साइड देख रहे थे ऐसा question उसमें देखने को मिला था puzzle में एक uncertain puzzle आपको देखने को मिला था जिसमें उनका कहना था कि number of people जो है वो 15 बैठे थे uncertain questions आपको देखने को मिला था uncertain people का एक box based puzzle पुछा गया था जिसमें 10 box एक दूसरे के उपर रखे गए थे इस तरह का question पुछा गया था reasoning में और salogism भी पुछा गया था 5 only few वाले questions ज्यादा देखने को मिले थे inequalities भी देखने को मिला था 4 या 5 question inequalities के भी देखने को मिले और directions से भी question पूछे गये थे और काफी अच्छा level का question था direction का जिसमें 2 variable थे दो लोग का direction उसमें mix करके question दिया गया था अच्छा question था वर्ड formation की आपको questions देखने को मिले थे जिसमें साइध क्वाइन या icon करके कुछ words formed हो रहे थे उससे related questions थे एक number number दिया गया था 7692 ऐसा करके उसमें event number में one minus करना था one plus करना था जो भी event number थे सम संख्या में और विसम संख्या में एक घटाना था और फिर उसके दाएं से तीसरा या और फिर बाएं से तीसरा या पाचमा ऐसा उनका सम या अंतर पूछ रहा था इस तरह के questions देखने को मिले थे और अगर overall अगर मैं बात करूं तो paper का level अच्छा था reasoning की अगर मैं बात करूं तो एक पजल जो है उसमें लोग फस रहे थे जैसे दो variable वाला था उसमें अगर आप करने बैठ गया है तो उसमें टाइम आपको लगने वाला था और एक बॉक्स वेज पजल था उसमें काफी बच्चे फस रहे थे लेकिन doable था अगर मैं math की बात करूं तो math फिर से लेंदी पेपर था पेपर लेंदी था ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते लेकिन according to time यह पेपर थोड़ा सा लेंदी बन जाता है चुकि एक डियाई तो काफी आसान थी उसमें आप अच्छे से कर सकते थे एक डियाई में total number of students दिये गए थे उसमें total number of students के बाद masters करने वाले बच्चों के percentage दिये गए थे और उसके बाद बाद मां कि आपको graduation करने वाले बच्चों के number of students निकालने थे और उससे based काफी questions देखने को मिला था और थोड़ा सा लंबा लंबा questions था तो उसमें टाइम टेकिंग था आपको approximations भी आसान थे approximations के 5 questions देखने को मिले थे और अगर मैं बात करूं कैसलेट की तो एक कैसलेट डियाई भी था और एक कैसलेट डियाई भी था और इसमें रॉंग नंबर सीरीज भी देखने को मिले था जिसमें दो तो आसान थे लेकिन तीन थोड़ा सा टाइम टेकिंग था और एक कोस्टन तो काफी ज़्यादा बन भी नहीं रहा था तो और अर्थमेटिक की अगर मैं बात करूं तो अर्थमेटिक भी दूएवल थे लेकिन कोई भी आसानी से तीस सकेंड में बनने वाले थोड़ा सा लेंदी देखने को मिला मैं जैसा कि आपको और भी कलरक में देखने को मिला था तो मैं अगर आपके आरेंजमेंट से बैट जाते हैं तो आपके भी मिस कर गए तो आपका थोड़ा सा टाइम उसमें लगा होगा तो और अगर मैं गुड़ की बात करूं तो बहुत सारे बच्चे आपको बताएंगे कि मैंने सेवेंटी एटेम्ट किया तो उनकी बातों में नहीं जाना अगर एक्चुल एटेम्ट जो पीओ में होना चाहिए जिनका भी एटेम्ट फिफ्टी थिरी के ऊपर है यानि कि वह अनसर्टेन पीपल के ज्यादा बनाएं बॉक्स बेस पर ज्यादा ध्यान दे और लीनियर एक आपको डिजनिंग में ब्लड रिलेसं के बीकुश्चंस आप सॉल्व करें डायेक्शन के बीकुश्चंस जैसा कि मैंने बताया तो इन सब चीजों पर पर थोड़ा पिसिमम नंबर ऑफ एक्टेम्ट्स हो पाएंगे तो अवरॉल यह फर्स्ट शिफ्ट के एक्जाम अनलाइसिस थी और मैं जल्द ही आपको सकेंड शिफ्ट के अनलाइसिस के साथ आप लोग के सामने मौजूद होंगा थैंक्व वर वाचिंग की पाचिंग आवर वीडियो सक्वात सिर्ज को लिए उनलाइसिसे पाफिद विल्द हो भीडियोग के संपटे लोग के साथ एक्टे वाचिंग के साथने में पाचिंग एक्टेम सित कर रचे वाचिंग यह जए लोग कि आपश्य सुझा